Hello student, welcome to FriendsPreparation YouTube channel. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास फोर्थ की ईवीएस की बुक Looking Around से चैप्टर 13 A River's Tale. तो चलो फिर स्टार्ट कर लेते हैं इस वीडियो इस चैप्टर को। चैनल पर नए हो, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो FriendsPreparation, LearningPoojaShah और मेरा mrkrishnashah चैनल, ताकि आपको हर लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो जैसे ये टाइटल है इस चैप्टर का अ रिवर टेल्स, यानी कि रिवर की कहानी हम लोग इसके अंदर पढ़ने वाले हैं। तो सबसे पहले जैसे ये चैप्टर स्टार्ट होता है, बिगिनिंग ऑफ द चैप्टर, यहाँ पे आपको एक पिक्चर शो किया गया है, जैसे ये आपकी स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है, और उसके बाद आपसे कुछ क्वेश्चन वगैरह फ्रेम किए जाएंगे इस बेसिस पर। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो पिक्चर है इसको अच्छे से देखेंगे, ऑब्जर्व करेंगे। तो जैसे आप ये देखोगे स्टार्टिंग में, एक बिल्कुल अगर बिगनिंग की बात करें यहाँ पे, तो यहाँ पे आपको माउंटेन वगैरह दिखाई देंगे और इस माउंटेन के रास्ते से जो पानी है, वाटर है, ये फ्लो होना स्टार्ट हो रहा है। और आप पानी में देख भी सकते हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारी फिश यानी कि मछली देखने को मिल जाएगी। ये देखो बहुत सारा। उसके बाद आपको ट्री वगैरह दिखाई देंगे और ट्री के बाद और फर्दर अगर आप रिवर को आगे देखते जाओगे तो आपको कुछ विलेज वगैरह भी दिखाई देगा। तो जो एरिया आपको दिखाई दे रहा है ये विलेज है, जहां पे आप घर वगैरह देख सकते हो। उसके बाद और फर्दर अगर आप आओगे तो यहाँ फैक्ट्री वगैरह दिख दिख जाएगा आपको। और इधर देखोगे आप तो ये आपको एक टाउन वगैरह दिखाएगा, एक शहर वगैरह दिखने लग जाएगा। अगर आप ध्यान से देखो इस पिक्चर को तो पिक्चर में आपको ये पता लगेगा कि स्टार्टिंग में आपको फिश दिखाई दे, ठीक है, फिर बाद में आपको फिश के जो नंबर्स हैं वो कम होते जा रहे हैं। और जब ये टाउन के पास आ जाता है या फिर कि इंडस्ट्रियल एरिया जहां पे ये फैक्ट्री वगैरह ज्यादा है, वहां पर अगर आप ध्यान से देखो ये जो फिश थी ये सब डेड हो गई, यानी ये सारी की सारी मछली जो है मरने लग गई है। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये जो शिप वगैरह है इससे भी डस्ट वगैरह या फिर पॉल्यूटेड जो वाटर वगैरह है इसके अंदर मिक्स हो जा रहा है। और जो यहाँ पे जो फैक्ट्री वगैरह है इसका जो वेस्ट मटेरियल है ये सारा का सारा किसमें जा रहा है, रिवर के अंदर जा रहा है। इसी तरह अगर हम टाउन की बात करें तो टाउन से भी जो भी वेस्ट वगैरह है, ये देखो ये वाला पोर्शन वेस्ट वगैरह, ये सारा का सारा किसमें हो रहा है, पानी में मिक्स हो जा रहा है। रिवर की अगर बात करें तो बिगनिंग में रिवर तो बहुत क्लीन दिखाई दे रही है, इसके अंदर फिश वगैरह भी दिखाई दे रहे हैं और यहाँ पे आपको बहुत सारे ट्री वगैरह भी दिखाई दे रहा है, यानी ये पूरा का पूरा जो एरिया है बिल्कुल ग्रीन है। लेकिन जैसे ही ये फर्दर बढ़ता है तो ग्रीनरी थोड़ी सी कम हो जाती है, पेड़ वगैरह ट्री वगैरह आपको कम दिखाई देने लग जाएंगे। और उसके बाद ये जो विलेज क्रॉस करने के बाद तो भाई हालत बहुत ज्यादा खराब हो जाती है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे आपको कोई भी पेड़ पौधा तो दिखाई दे नहीं रहा, बल्कि उसकी जगह आपको क्या दिखाई दे रहा है, टाउन दिखाई दे रहा है। टाउन जहां पे आप देख सकते हो कि बहुत सारी ये बिल्डिंग वगैरह बनी हुई है, लगता है कोई सिटी है यहाँ पे। और उसके अपोजिट अगर इधर देखोगे तो आपको ये फैक्ट्री एरिया यानी इंडस्ट्री एरिया भी आपको दिखाई देगा, जहां पे कुछ काम वाम चल रहा है और ये पोल्यूशन वगैरह क्रिएट हो रहा है और जो भी वेस्ट मटेरियल वगैरह है वो सारा का सारा किसमें मिक्स हो रहा है, पानी के अंदर मिक्स हो रहा है। और इसी तरह से जो टाउन है, टाउन का जो भी वेस्ट मटेरियल है, यानी जो भी सी, सीवर का पानी है या गंदा पानी है, नाले का पानी है, वो सारा का सारा किसमें मिक्स हो रहा है, वो सारा का सारा रिवर के अंदर मिक्स हो रहा है। और जिसकी वजह से आप देख सकते हैं ये जो फिश वगैरह है, छोटी छोटी जो फिश है मछली है, ये सब की सब मर जा रही है। बल्कि स्टार्टिंग में ऐसा नहीं था। और सिर्फ फिश की ही नहीं, बल्कि अगर ध्यान से देखो तो इधर आपको और डिफरेंट एनिमल वगैरह, बर्ड्स वगैरह भी आपको बहुत आसानी से दिखाई देंगे beginning of the river, but at the end of the river आपको ऐसा कुछ दिखाई नहीं देता। तो ये स्टोरी है रिवर की कि जब रिवर स्टार्ट होती है तो बहुत अच्छी होती है, माउंटेन से जब स्टार्ट होती है विलेज में भी ठीक रहती है, लेकिन जब टाउन में या फैक्ट्री इंडस्ट्रियल एरिया में आती है उसके बाद तो पानी की हालत खराब हो जाती है। तो पानी के जो भी जानवर हैं, फिश हो गया या कोई और जानवर जो पानी के अंदर रहते हैं, वो सबके सब क्या हो जाते हैं, बीमार हो जाते हैं, मर जाते हैं। ठीक है, तो ये थी भाई एक छोटी सी स्टोरी। स्टोरी आपको लिखी हुई नहीं मिली है, बल्कि पिक्चर शो की गई है कि स्टोरी आप खुद देखो, ऑब्जर्व करो और उस बेसिस पर आपके लिए कुछ कुछ काम भी दिए गए हैं। ठीक है, तो चलो अब देख लेते हैं कि आगे आपके लिए क्या है। तो ये आपसे बोला जा रहा है look carefully at the picture of the river, read the words given below, use these word to make a story, give a title to your story also. यानी ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर 1 हो जाएगा। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 1 में आपसे बोला जा रहा है कि आप इस जो पिक्चर आपको शो किया गया, इस पिक्चर को पहले आप ध्यान से देखो, किससे रिगार्डिंग में, रिवर के रिगार्डिंग में। फिर आपके बाद बोला जा रहा है कि आपको कुछ वर्ड्स भी गिवन है, जैसे बोट हो गया, फ्लोइंग वाटर हो गया, blue, fish, water pumps, river, fall smell, big ship, oil, river banks, factories, washing cloth, animal and other work, change city. ये कुछ कीवर्ड आपको गिवन है। इस कीवर्ड को ध्यान में रखते हुए आपसे बोला जा रहा है आपको एक स्टोरी फ्रेम करनी है, यानी कि स्टोरी बनानी है। और ये जो स्टोरी आप बनाओगे इसका आपको एक टाइटल भी देना है कि कोई भी, जैसे ये अब टाइटल, जैसे ये चैप्टर का टाइटल है A River's Tale, यानी कि नदी की कहानी, तो यही मैं भी टाइटल दे देता हूं अपने आंसर में। और उसके बाद ये जो बर्ड, ये जो आपको कीवर्ड दे रखे हैं, इनको यूज करके हमें एक स्टोरी फ्रेम करनी है। तो first you have to write the, you have to write the question, complete जो क्वेश्चन है इसको नोट कर लो। उसके बाद में क्या करना है, एक टाइटल दे देना है। सपोज मैं सेम टाइटल जो चैप्टर का टाइटल है A River's Tale, यही दे देता हूं। आप चाहो तो चेंज भी कर सकते हो, बट अभी तो मैं यही दे रहा हूं। और उसके बाद एक स्टोरी अपने आंसर में कुछ इस तरह से लिखूंगा। तो I hope आप लोग भी मेरे साथ के साथ क्वेश्चन लिख रहे हैं। और क्वेश्चन लिखने के बाद भी इसके आंसर को हम कुछ इस तरह लिखेंगे। आंसर नंबर 1 डालोगे, ठीक है, उसके बाद जो जैसे टाइटल बोला गया था ऐसे यहाँ पे टाइटल डाल दोगे A River's Tale, ठीक है, डाल दिया। उसके बाद जैसे यूजली जो स्टोरी स्टार्ट होती है वंस अपॉन ए टाइम, इस तरह से स्टार्ट होती है ज्यादातर स्टोरी, तो हम लोग भी क्या करते हैं ऐसे स्टार्ट कर लेते हैं। Once upon a time there was a river with full of Blue water और लॉट्स ऑफ फिशेस। जैसे अगर आप इस पिक्चर को ध्यान से देखोगे तो एक समय की बात है, रिवर है बिल्कुल क्लीन है, ब्लूइश वाटर है इसके अंदर और इसमें बहुत सारी फिश आपको दिखाई दे रही है। तो इसी अकॉर्डिंग हम लोग क्या कर सकते हैं, ऐसा लिख सकते हैं कि, कि भी यहाँ पे बहुत सारी फिश वगैरह हमें देखने को मिल जाती है, lots of fish in water हम देख सकते हैं। Water plants were also present which provides good atmosphere for aquatic animals. Aquatic animal means होता है जो पानी के अंदर जो एनिमल रहते हैं उसे हम एक्वेटिक एनिमल्स बोलते हैं। यानी कि जब ये जो इन्वायरमेंट और एटमॉस्फेयर है बिगनिंग में बहुत अच्छा है और इसकी वजह से जो भी एक्वेटिक एनिमल है यानी कि पानी वाले जितने भी जीव हैं, जानवर हैं, वो सब के सब हमें प्रेजेंट दिखाई देती हैं। कहां पे? At beginning of the river, जैसे आपने इस पिक्चर में देखा था। तो इसके अकॉर्डिंग आपने यहाँ ऐसे लिख लेना है। अच्छा, फिर फर्दर आगे देखेंगे तो आगे क्या होता है, a factory were started near the river. अब रिवर के नजदीक में क्या हुआ, एक फैक्ट्री यानी कि आप ये कह सकते हो इंडस्ट्री वगैरह स्टार्ट कर दी गई है। A city grew up near it, और उसके नजदीक में एक सिटी या टाउन वो भी एक एस्टेब्लिश्ड होना स्टार्ट हो गया है। जैसे आप ये रिवर को देखोगे तो रिवर के बिल्कुल साथ के साथ यहाँ पे क्या हुआ, ये फैक्ट्री वगैरह सेटअप किया गया है। और अगर आप इधर देखोगे तो टाउन या फिर कहूं मैं सिटी, सिटी सेटअप किया गया। मतलब यहाँ पे ऐसा होगा कि जो लोग यहाँ पे सिटी टाउन में रहते हैं वो लोग काम करने के लिए रिवर को क्रॉस करने के बाद यहाँ फिर ये जो फैक्ट्री है यहाँ पे काम करते होंगे और यहाँ रहते होंगे। और ये लोग क्या कर रहे हैं, वेस्ट मटेरियल जनरेट कर रहे हैं और इसे पानी में मिक्स कर दे रहे हैं। तो उसी के अकॉर्डिंग स्टोरी को आप इस तरह से आगे फर्दर लेके जाके लिख सकते हो। Goods required for a factory was supplied through the river with the help of the ship. अब जो पानी में अगर कोई सामान वगैरह हमें कहीं पे ले जाना है, यानी कि ट्रांसपोर्टेशन के लिए हम लोग क्या कर रहे हैं, शिप वगैरह यूज कर रहे हैं, तो उससे भी पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है। जरा देखोगे तो ये देखो, ये जो शिप है, ठीक है, ये जो शिप आपको दिखाई दे रही है, इससे क्या हो रहा है, पॉल्यूशन क्रिएट हो रहा है। और इस शिप के अंदर ही जो भी फैक्ट्री से जो भी सामान आना है, जाना है, रॉ मटेरियल आना है, फाइनल प्रोडक्ट जाना है, वो सारा का सारा इस शिप के थ्रू ही ट्रेवल करता होगा। तो ये तरह से क्या कर रहा है, यहाँ पे वाटर को पॉल्यूट कर रहा है, गंदा कर रहा है। तो ये चीजें आप इसके अंदर मेंशन कर सकते हो कि oil spills and effluents from the from the factory were discarded into the river. और जो भी ये शिप है, इससे जो भी इसका ऑयल है जो चला रहे हैं, ये क्या हो रहा है, फैक्ट्री से, और ये जो शिप है इस सारा का सारा जो मटेरियल है इसमें वाटर के अंदर, रिवर के अंदर जाकर के मिक्स हो रहा है। This made the river foul smelling filthy forever, it was no longer for a river, river with a clean water. और इसकी वजह क्या हो रहा है, जो रिवर है अब उसमें पानी जो है बिल्कुल भी क्लीन नहीं है। देखो अगर आप ध्यान से इस पिक्चर को दोबारा देखोगे तो आपको क्लियर दिखाई देगा कि भाई ये जो शिप है इससे वेस्ट मटेरियल यानी कि ऑयल वगैरह पानी के अंदर चला जा रहा है। फिर अगर देखोगे ये जो फैक्ट्री सेटअप किया गया तो इसका जो भी वेस्ट मटेरियल है ये सब किसमें जा रहा है, पानी में जा रहा है। और जिसकी वजह से जो बिगनिंग में आपको रिवर क्लीन दिखाई दे रही थी, यहाँ पे आपको क्लीन नहीं दिखाई दे रही है। तो ये सारी चीजें अपनी स्टोरी के अंदर आप मेंशन कर सकते हो और इस तरह से आप ये स्टोरी फ्रेम करके अपना आंसर लिख सकते हो। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा कि इस क्वेश्चन में हमें क्या करना था, एक स्टोरी बनानी थी खुद से, ठीक है। और स्टोरी किससे बनानी थी, भाई पिक्चर को देख करके। तो पहले तो आपने पिक्चर को अच्छे से देखा, ऑब्जर्व किया और उसके अकॉर्डिंग आपने सेंटेंस फ्रेम करने थे आपको। और आपकी हेल्प के लिए बुक के अंदर क्या किया गया था, कुछ कुछ कीवर्ड आपको दे रखे थे जो आपको यूज करना था, ठीक है। अच्छा, अब इतना करने के बाद जैसे क्वेश्चन नंबर वन आपका कंप्लीट होता है, नेक्स्ट है आपके लिए क्वेश्चन नंबर टू। देखो यह क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है look at the picture again and answer the following question. Again you have to look, you have to look the that picture also again and then you have to answer some questions. अब इसके बाद क्या करेंगे हम दोबारा से, जैसे ये पिक्चर हमने अभी देखा था इसको दोबारा से देखते हैं। थोड़ा सा क्लीन कर देता हूं ताकि आपको थोड़ा समझने में ही जाए। इस पिक्चर को अच्छे से दोबारा से देखना है और उसके बाद फिर से आपके लिए कुछ कुछ क्वेश्चन फ्रेम किए गए, उन क्वेश्चन का आपको आंसर है। तो चलो भी एक बार फिर से अच्छे से देख लेते हैं भी इस पिक्चर में क्या क्या हमको दिखाई दे रहा है। तो वाटर स्टार्टिंग में क्लीन है, बाद में मतलब गंदा वंदा हो गया है और इसमें आप देख सकते हो कि प्लांटेशन वगैरह, ट्री वगैरह स्टार्टिंग में तो है, but at the end of the river ये सब कुछ देखने को हमें नहीं मिलता है। तो अच्छे से इस पिक्चर को देखो और इस बेसिस पे आपके लिए क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, क्वेश्चन नंबर टू को देखेंगे कि उसमें हमसे क्या पूछा जा रहा है। तो क्वेश्चन नंबर टू में आपसे बोला जा रहा है what is the colour of the river where it began, यानी कि जब ये जो रिवर स्टार्ट हुआ था एट द बिगनिंग की अगर बात करें तो इसका जो कलर है वो कलर किस टाइप का था, ये आपसे पूछा जा रहा है। यानी आपको क्या करना है, रिवर का कलर बताना है और कब, जब ये बिगनिंग में, बिल्कुल स्टार्टिंग में जब ये स्टार्ट हुआ था उस टाइम का बताना है। तो एक बार जो पिक्चर आपने देखा था, तो अगर देखो, वैसे अगर मैं बोलूं तो वाटर का तो कोई कलर वलर होता नहीं है, अगर आप पिक्चर को आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ आपको कुछ ब्लू टाइप का वाटर आपको दिखाई देगा। इधर देखो स्टार्टिंग में ये सब क्या दिखाई दे रहा है आपको, ब्लू कलर का दिखाई दे रहा है। तो ऐसे भी आंसर लिख सकता हूं कि water has no colour, but by while we see, while we observe the water at the beginning we can see the water look like a blue colour या ब्लूइश कलर में हमें दिखाई दे रहा है। तो ये चीजें हम अपने आंसर में लिख सकते हैं। तो क्वेश्चन तो आई होप आप लोगों ने लिख लिया होगा, जैसे आपने फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर लिखा था वैसे आपने क्या करना है, आप सेकंड क्वेश्चन का भी आंसर लिख लेना है। तो आंसर नंबर टू लिखोगे, उसके बाद ये लिखेंगे वाटर हैज नो कलर। अगर वाटर के कलर की बात करें, पानी में तो ऐसा रंग कोई होता नहीं है, बट अगर पिक्चर की ऑब्जर्व किया तो हमने पाया when I observe at beginning I find it was bluish in the in colour, कि ये ब्लू टाइप यानी कि नीले रंग जैसा हमें ये पानी देखने को मिलता है। ठीक हो, ये देखो एक बार फिर से, यहाँ अगर आप ध्यान से देखो यहाँ आपको क्या दिखाई रहा है, जैसे नीले नीले रंग का ये पानी हमें दिखाई दे रहा है। बस यही बताना था मैं, और इस तरह से आप अपने आंसर को लिख सकते हो। अच्छा, अब जैसे आपका ये कंप्लीट हो जाता है क्वेश्चन नंबर टू, फर्दर और भी क्वेश्चन आपके फ्रेम किए गए हैं। ये जैसे आप ये स्क्रीन पर देख रहे हो क्वेश्चन, ये आपके लिए क्वेश्चन नंबर थर्ड हो जाएगा। और क्वेश्चन थर्ड में आपसे बोला जा रहा है at some places there are many fishes fish in the water, at the other At the other there are only a few and at the some places there are dead fish. What could be reason for this, discuss. अब आपसे बोला जा रहा है कि अगर आप ध्यान से देखोगे तो कुछ प्लेस ऐसे हैं जहां पे फिश जो है, मछली जो है, बहुत सारे आपको दिखाई दे रहे हैं, बहुत ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। और कुछ जगह ऐसे हैं जहां पे आपको थोड़े से बिल्कुल फ्यू, बिल्कुल कम हो गए फिश। और कुछ जगह ऐसे हैं जहां पे आपको ये जो फिश है बिल्कुल डेड यानी कि मरे हुए मछलियां दिखाई दे रही है। जब ये पिक्चर देखोगे तो आप देख सकते हो कि इस रिवर के पास ये सारी के सारी जो पिक्चर में देखोगे जो फिश है सबके सब डेड हो मर गए हैं इस टाइप से। तो जैसे आपने ये प्रीवियस पिक्चर जो देखा था तो इसमें देखो स्टार्टिंग में तो आपको बहुत सारी मछली दिखाई दे रही है, बाद में थोड़े से कम दिखाई दे रही है, और जब एंड हो रहा है तब आपको ये जो फिश है ये बिल्कुल मरे हुए दिखाई दे रहे हैं। तो इसके रीजन क्या है आपको ये बताना है। तो ऐसे लिख सकते हो कि स्टार्टिंग में फ्रेश वाटर है तो फ्रेश वाटर की वजह से आपको नंबर ऑफ फिश ज्यादा दिखाई दे रहे हैं। फिर उसके बाद जैसे ये विलेज वगैरह आ रहा है तो फिश लोग मार के खा जाते होंगे, थोड़े से कम हो गए। और अगर एंड की बात करें तो यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो तो जो वाटर पॉल्यूट हो जा रहा है, गंदा हो रहा है, जिसकी वजह से जो फिश है वो डेड हो जा रही है। तो ये चीजें आप अपने आंसर में मेंशन कर सकते हो कि भी इसके मरने की जो रीजन आपसे पूछा गया है इसके थर्ड के आंसर में कुछ इस तरह लिख सकते हो कि factory waste and domestic waste are poured in the water, it get polluted and kills fishes and water plants. Factory का जो भी वेस्ट है और जो भी डोमेस्टिक वेस्ट है यानी हमारे घर का जो भी कचरा वगैरह है, ठीक है, वो सब क्या करते हैं लोग, क्या किया जा रहा है, उनको पानी के अंदर डाल दिया जा रहा है, प्योर कर दिया उसके अंदर डाल दिया जा रहा है, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो रिवर है वो गया पोल्यूट हो गया, गंदा हो गया। जब वो गंदा हो गया तो ये जो गंदा पानी क्या कर रहा है, ये, ये फिश वगैरह उसको किल कर दे रहा है, मार दे रहा है। सिर्फ फिश को ही नहीं, जब बल्कि वाटर के अंदर जो भी प्लांट वगैरह है वो सब भी खत्म हो जा रहे हैं। तो ये अपने आंसर में लिख सकते हो इसके पीछे रीजन कि factory waste and domestic waste are the poured in the water, it get polluted and kills fish and water plant. कि वही इसके अंदर जो हम इसे मिक्स कर दे रहे हैं जिसकी वजह से क्या हो रहा है, फिश मर जा रही है, और सिर्फ फिश ही नहीं बल्कि जो भी वाटर प्लांट है वो सब के सब डेड हो जा रहे हैं। ठीक है, तो इस तरह से आप लोग ना क्वेश्चन नंबर थ्री भी कंप्लीट कर सकते हो। आप कुछ कहेंगे सर पिक्चर बनाने की जरूरत है, तो मैं कहूंगा कोई जरूरत नहीं है पिक्चर बनाने की। ठीक है, अक्सर बच्चे पूछते हैं इसलिए बता रहा हूं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर। क्वेश्चन नंबर फोर में आपसे बोला जा रहा है what can be seen in the river before it reaches the village. अच्छा, अब विलेज की कंपैरिजन करें तो विलेज के में पहुंचने से पहले जो रिवर है वो किस टाइप का आपको दिखाई दे रहा है उसके बारे में बताना है। तो चलो दोबारा से एक बार पिक्चर को देख लेते हैं और देखते हैं, ऑब्जर्व करते हैं कि पहले कैसा दिखाई दे रहा है। तो ये ये जो छोटे छोटे घर आपको दिखाई दे रहे हैं, ये वाला जो पोर्शन है ये विलेज है। ठीक है, ये क्या है, वी लिख देता हूं, वी फॉर विलेज हो गया। और इधर उससे बिफोर यानी कि यहाँ पे पानी आने से पहले इधर आपको ये रिवर कैसा दिखाई दे रहा है इसके बारे में बताना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पे बहुत सारे आपको ट्री वगैरह दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे फिश वगैरह दिखाई दे रहे हैं, और जो भी चीज आपको दिखाई दे रही है, जो भी आप ऑब्जर्व कर रहे हो उसके बारे में आपको मेंशन करना है। यानी कि पानी विलेज में पहुंचने से पहले क्या क्या आप ऑब्जर्व कर रहे हो, क्या क्या आपको दिखाई दे रहा है रिवर के अंदर या रिवर के आसपास, वो सारी चीजें आपको इसके आंसर में लिख लेना है। तो पहले तो आप क्वेश्चन लिख लोगे, ठीक है। जैसे आप क्वेश्चन लिख लोगे उसके बाद आपको आंसर कुछ इस तरह लिखना है। Large number of fishes can be seen in the river before it reaches the village. कि विलेज में पहुंचने से पहले अगर हम रिवर में देखें तो हमें बहुत लार्ज नंबर में, यानी कि बहुत ज्यादा क्वांटिटी में, बहुत ज्यादा नंबर्स में हमें फिश यानी कि मछली दिखाई देती है। कब? विलेज पहुंचने से पहले। जैसे अभी हमने पिक्चर देखा उसके अकॉर्डिंग हम लोगों ने आंसर लिख देना है। ये विलेज है और विलेज से पहले रिवर के अंदर हमें फिश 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 फिश, ये बहुत सारी फिश हमें दिखाई दे रही है। तो इन सारे फिश जो हमें बहुत सारी दिख रही है, बस यही बात हम लोग क्या करेंगे, अपने आंसर में मेंशन कर देंगे कि large number of fish can be seen in the river before it reaches the village. कि गांव में जाने से पहले भी नदी के अंदर बहुत सारे पानी है भाई, पानी के अंदर क्या है, बहुत सारे मछली है। तो बस ये लिखना है अपने आंसर में, ठीक है। तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक है। तो अब मैं मूव करता हूं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपको फोर करने के बाद, अच्छे से क्लियर होने के बाद अब हम करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आपकी बुक में ये है और मैं यहाँ नंबर डाल देता हूं ताकि आपको याद रहे कि भाई ये है क्वेश्चन नंबर फाइव। इसमें आपसे बोला जा रहा है at which place did the colour of the water in the river change, यानी कि आपको मेंशन करना है कि वो कौन सी जगह है जहां पे रिवर का जो कलर है वो चेंज हो जा रहा है। अच्छा, फिर आगे पूछा जा रहा है what did, why did this happen, और ये ऐसा होता क्यों है, इसके पीछे रीजन भी बताना है। तो इसलिए यहाँ पे बोला जा रहा है इसको डिस्कस करिए। तो सबसे पहले तो आपको प्लेस आइडेंटिफाई करनी है जहां पे जो रिवर, जैसे अब ये देख रहे हो यहाँ पे भी गंदा जो पानी है कैसा गंदा सा हो गया है डस्ट वगैरह की वजह से। उसी तरह रिवर को में जो पानी है किस जगह पे चेंजेस होना स्टार्ट हुआ। तो अगर आप ध्यान से देखोगे जो यहाँ पे फैक्ट्री वगैरह जो सेटअप किया गया था या फिर ये टाउन वगैरह जो सेटअप किया गया था, इसके बाद से जो पानी का जो कलर है वो होता जा रहा है। पहले तो ब्लू कलर में था, बट अब यहाँ पे देखो ब्लू, ब्राउन, ग्रीन, पता नहीं कौन कौन से कलर है, बहुत सारे कलर एक साथ मिक्स हो गए और जिसकी वजह से ये पॉल्यूटेड हो रहा है। यानी कि आपको प्लेस मेंशन करना है इस क्वेश्चन के आंसर के लिए। तो पहले आपने क्या करना है, क्वेश्चन अच्छे से नोट कर लेना है, ठीक है। तो जैसे आप इस क्वेश्चन को यानी क्वेश्चन नंबर फाइव को नोट कर लोगे, उसके बाद आपको आंसर लिखना है इस तरह से कि the colour of the water in the river changes near town and village. कि जब भी टाउन पास या फिर विलेज में भी थोड़ा बहुत जो डोमेस्टिक वेस्ट कहां से स्टार्ट हो रहा है गिरना पानी के अंदर, वो विलेज से, और टाउन से तो बहुत ज्यादा गंद आ गया। और या फिर आप कह सकते हो नियर फैक्ट्री एरिया जो है या फिर इंडस्ट्रियल एरिया है, वहां पे भी पानी का जो कलर है वो क्या हो जा रहा है, चेंज हो जा रहा है। तो प्लेस हमने आइडेंटिफाई कर लिया नियर टाउन एंड विलेज, कि भी टाउन के और विलेज के आसपास का जो एरिया है वहां पे इसका कलर चेंज हो रहा है। अब रीजन क्या है वो आपको बताना है। तो रीजन में आप लिख सकते हो it happened because of the pollution created by the people through waste in the river. कि भी जो रिवर है उसके अंदर पॉल्यूशन क्रिएट होने की वजह यही है कि लोगों ने क्या कर रखा, जो भी वेस्ट है उसको कहा करते हैं, पानी के अंदर यानी रिवर के अंदर उसे थ्रो कर देते हैं, फेंक देते हैं, जिसकी वजह से ये जो रिवर है वो पॉल्यूट हो जा रही है और इसका जो कलर है, कलर चेंज हो रहा है। तो सबसे पहली चीज तो ये है कि जितने भी बच्चे वीडियो को देख रहे हैं, इस चैप्टर को पढ़ रहे हैं, उनसे यही कहूंगा अभी कि आप लोग रिवर के अंदर ही है यानी पानी के अंदर जो वगैरह है, ठीक है, उसके अंदर कभी भी आपने कोई भी वेस्ट मटेरियल डालना ही नहीं है, कुछ भी वेस्ट मटेरियल नहीं डालना, ठीक है। भाई डस्टबिन में डालो, जहां कूड़ा जाल डाला जाता है वहां डालो, और आजकल तो सबके घर के आसपास कूड़े वाली गाड़ी आती है तो उसके अंदर डालो। अच्छा, मुझे कमेंट करके बताना कितने बच्चे ऐसे हैं जो ये कूड़े वाली गाड़ी जो आती है उनके घर के पास उसमें डालते हैं, ठीक है, कमेंट करके बताना अपने नाम के साथ। तो इस फिफ्थ क्वेश्चन का आंसर आप लिख सकते हो कुछ इस तरह से कि भी विलेज और टाउन में इसका कलर चेंज हो रहा है और पोल्यूशन जो क्रिएट हो रहा है पानी में वो क्यों हो रहा है, क्योंकि लोगों ने जो भी वेस्ट मटेरियल है, जो भी घर का वेस्ट है, फैक्ट्री का वेस्ट है, वो सारा का सारा किसमें डाल देते हैं, रिवर में डाल देते हैं, जिसकी वजह से कलर चेंज हो गया, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर लिख सकते हो। नेक्स्ट देख लेते हैं, ये क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके लिए, और सिक्स क्वेश्चन में बोला जा रहा है which of the places shown in the picture would you like to live in, why. अब ये जो इतने सारे जो प्लेस आपको दिखाए गए, कौन कौन से प्लेस, थोड़ा सा हम आइडेंटिफाई अगर करें पिक्चर को देख करके तो आपको ये विलेज दिखाई दे रहा है, आपको इसका जो बिगनिंग है रिवर का वो दिखाई दे रहा है, आपको ये सिटी भी दिखाई दे रहा है, और इसके अलावा अगर आप ध्यान से देखो ये आपको फैक्ट्री वगैरह भी आपको दिखाई दे रहा है। तो आपसे ये पूछा जा रहा है कि अगर आपको रहना हो, ठीक है, अगर ऐसी जगह में रहना हो तो किस प्लेस में आप रहना पसंद करेंगे, विलेज में रहना पसंद करेंगे, फैक्ट्री वगैरह के आसपास रहना पसंद करेंगे, सिटी में रहना पसंद करेंगे, या फिर पानी जहाँ स्टार्ट हो रहा है, रिवर जहां से बिल्कुल बिगनिंग बिगनिंग की अगर बात करें जगह से जहां से पानी स्टार्ट हो रहा है उस जगह में रहना पसंद करोगे। तो आप अपनी चॉइस के अकॉर्डिंग जो भी है अपना आंसर लिख सकते हो। मोस्ट प्रोबेबली मुझे तो लगता है सब बच्चों का आंसर सेम ही होगा, और वो क्या कि सर हम तो बिल्कुल स्टार्टिंग में रहना पसंद करेंगे जहां पे पानी क्या क्लीन है। तो इसका आंसर आप सकते हो कि I would like to live in the place where the river started because the water is clean and pure. इसका एक मात्र रीजन क्या हो सकता है कि स्टार्टिंग में जो पानी है बिल्कुल प्योर है, बिल्कुल क्लीन है, एकदम साफ सुथरा पानी है जिसे हम पानी वानी पी भी सकते हैं और जो कुकिंग वगैरह के लिए भी यूज कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि पानी स्टार्टिंग में जब माउंटेन से आता है बिल्कुल प्योर होता है, बिल्कुल क्लीन होता है, ठीक है। तो आप इसके बारे में आंसर लिख सकते हो कि I would like like to live in the place where the river started because because the water is clean and pure and the environment is calm as it has many tree. और एनवायरनमेंट की भी बात करें तो यहाँ पे बहुत सारे ट्री यानी कि पेड़ पौधे भी हमें देखने को मिल जाते हैं, और जिसकी वजह से आप कह सकते हो कि एनवायरनमेंट जो बहुत ही काम है, बहुत अच्छा एनवायरनमेंट है। तो भाई मैं तो ऐसा करूंगा कि जहां पे ये पेड़ पौधे हैं, जहां पे पानी भी साफ सुथरे हैं, यहीं पे रहना पसंद करूंगा भाई। क्यों? क्योंकि ये एनवायरनमेंट फ्रेंडली है, बहुत अच्छी जगह है। बाकी सारी जगह में क्या है, पानी पॉल्यूटेड हो गया, गंदा हो गया, तो यहाँ तो रहना पसंद नहीं करेंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप लोग क्या कर सकते हो, इस क्वेश्चन का आंसर यानी क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आप लोग लिख सकते हो बहुत इजीली, बहुत आसानी से, ठीक है। अब जैसे ही ये क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका कंप्लीट हो जाता है तो अब मूव कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ।
ठीक है, तो ये है आपके बुक में क्वेश्चन नंबर सेवन। और सेवन क्वेश्चन में आपसे बोला जा रहा है would you like to change any of things that you see in the picture, why and how. अब ये जो पिक्चर आपने देखा, इस पिक्चर के अंदर क्या आपको चेंज करना चाहते हो जो आपको बिल्कुल पसंद नहीं आ रहा, आप चाहते हो कि सर इस पिक्चर में ना ये चीज चेंज कर दो, फिर तो सर ये बहुत अच्छा एनवायरनमेंट हो जाएगा। तो कौन सी चीज आप चेंज करना चाहते हो वो आपको अपने आंसर में मेंशन करना है। तो भी हम लोग क्या करेंगे, इसका आंसर से लिखने से पहले, यानी क्वेश्चन नंबर सेवन के आंसर को लिखने से पहले हम लोग क्या करेंगे, एक बार फिर से हम लोग पिक्चर को दोबारा देखेंगे। और जैसे आपको उसमें दिखाई दे रहा है ये जो फैक्ट्री एरिया है या जो टाउन वगैरह, इसमें जो डस्ट वगैरह जो आता है या जो पॉल्यूटेड चीज के अंदर वेस्ट जो डाला जा रहा है, ये चीज मुझे गलत लग रही है, तो मैं क्या करूंगा, इसको चेंज करूंगा। आप लोग भी बताओ भी कमेंट करके कि आप लोग क्या चेंज करना चाहोगे, सेम यही चीज या कुछ और। ठीक है, तो इसके आंसर को आप कुछ इस तरह लिख सकते हो कि I would like to remove all the waste available in the water. पानी के अंदर जो भी वेस्ट है, चाहे वो डोमेस्टिक वेस्ट है या फैक्ट्री रिलेटेड वेस्ट है या टाउन से जो भी वेस्ट आ रहा है, उन सबको मैं क्या करूंगा, रिमूव कर दूंगा सबके सबको, कोई वेस्ट नहीं रहना, रहने दूंगा कि वाटर के अंदर जो भी, चाहे वो रिवर के अंदर हो या रिवर के किनारे, यानी बैंक जो रिवर का जो किनारा, यानी बैंक में भी अगर हमें बैंक का मतलब वो बैंक नहीं जहां पैसे जमा करते हैं, बल्कि रिवर के किनारे को हम बैंक बोलते हैं बच्चों। ठीक है, तो अगर वहां पे जो भी वेस्ट मटेरियल है उसे हम क्या करेंगे, रिमूव कर देंगे। और क्योंकि इसी की वजह से due to these waste the water is getting polluted, क्योंकि इसकी वजह से क्या हो रहा है, जो पानी है, रिवर का जो पानी है वो क्या पोल्यूट हो रहा है, गंदा हो रहा है। तो अगर हम इस रिवर के, के अंदर जो भी वेस्ट मटेरियल है उसी को रिमूव कर दे, उसे हटा दें, तो सारी प्रॉब्लम अपने आप सॉल्व हो जाएगी और जो इन्वायरमेंट है वो बहुत बढ़िया हो जाएगा। तो भाई मैं तो ये काम कर, आप लोग क्या करोगे भी मुझे कमेंट में बताना, ठीक है। और इसके अलावा आपने क्या करना है, इसके आंसर को भी अच्छे से नोट कर लेना है क्वेश्चन नंबर सेवन के आंसर को, ठीक है। अच्छा, अब क्वेश्चन नंबर सेवन जैसे ही कंप्लीट होता है, अब नेक्स्ट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं, ठीक है। ये है आपके लिए क्वेश्चन नंबर एट और इसमें आपसे पूछा जा रहा है if you wanted to drink some water from which part of the river would you like to drink, why. अब आपसे पूछा जा रहा है अगर पानी पीना हो इस रिवर का, अगर आपको पानी पीना हो तो पानी किस जगह से आप पीना पसंद करोगे। भाई पानी तो देखो जितना भी सोर्स है वो रिवर वगैरह से ही आता है, बट आप कौन सी लोकेशन का पानी पीना पसंद करोगे और क्यों पसंद करोगे। फैक्ट्री का पानी, फैक्ट्री के आसपास का तो पानी कोई भी नहीं पीना पसंद करेगा, क्यों, गंदा है। विलेज के आसपास का भी कोई पीना पसंद नहीं करेगा, क्यों, क्योंकि वो भी गंदा दिखाई दे रहा है। बट हाँ, अगर माउंटेन के पास से जो पानी आ रहा है, बिल्कुल बिगनिंग में जो आ रहा है, ये पानी बिल्कुल क्लीन है भाई, देखो ये एकदम क्लीन है, बिल्कुल ब्लू टाइप का जो दिख रहा है, एकदम क्लीन वाटर दिख रहा है। तो भाई मैं तो क्या भाई इसके बिगनिंग का जो भी है इसको पीना पसंद करूंगा। तो इसी तरह से आप लोग भी इसका आंसर कुछ यही लिख सकते हो, गंदा पानी पीना तो कोई भी पसंद नहीं करेगा, है ना। तो इसका आंसर लिखना तो बहुत आसान है, ठीक है। पहले तो हम लोग क्या करेंगे, क्वेश्चन लिख कर लेंगे, और जैसे आप इसका क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर एट लिख लोगे, लिखने के बाद आपको क्या करना है, वीडियो पॉज करके इसका आंसर कुछ इस तरह लिखना है कि I would like to drink some water at the place where where which the river start, river जहां पे स्टार्ट हो रहा है एट दैट प्लेस, यानी कि बिगनिंग की जो प्लेस है वहां का पानी मैं क्या करूंगा, ड्रिंक करना यानी कि पीना पसंद करूंगा। अब रीजन पूछा गया था ना वाई, ऐसा भी बोला गया, तो आप लिख सकते हो because the water, because the water at the beginning of the river is pure for drinking, पीने के लिए बिल्कुल साफ है, स्वच्छ है और ठीक ठाक पानी है वो, तो हम लोग प्योर वाटर पीना पसंद करेंगे ना। तो बस यही रीजन है भाई, क्योंकि अब फैक्ट्री के आसपास का एरिया तो बहुत वेस्ट है, उसे पियेंगे तो भाई हम बीमार पड़ जाएंगे, और जैसे, अ, जो फिश वगैरह डेड हो रही है तो हम भी मर जाएंगे भी गंदा पानी पी करके। गंदा पानी थोड़ी पीना है हमने, हमने साफ सुथरा पानी पीना है। तो बस यही आंसर लिख सकते हो कि I would like to drink some water at the place where which the river start, और रीजन क्या है, because at the beginning we can see the water is pure for drinking. ठीक है, तो इस तरह से आपने क्या करना है, क्वेश्चन नंबर 8 लिख लेना है। तो आज ऐसे करते हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 8 करते हैं, ठीक है, और बाकी जो क्वेश्चन नंबर 9 है भाई ये हम लोग करेंगे इसके सेकंड पार्ट में करेंगे। तो फर्स्ट पार्ट जैसे आप सारा कंप्लीट कर लोगे उसके बाद आपको सेकंड पार्ट जरूर देखना है क्वेश्चन नंबर 9 के लिए और रिमेनिंग क्वेश्चन के लिए। ठीक है, तो अभी के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। कमेंट करके जरूर बताना वीडियो कैसी लगी, और हाँ वीडियो को लाइक नहीं किया है तो फटाफट लाइक जरूर कर दिया करो भी, जब आप लाइक करते हो तो मैं फिर आपके लिए और ज्यादा वीडियो लेके आऊंगा। और हाँ, चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है फटाफट ये चारों चैनल भाई सब्सक्राइब जरूर कर लेना, बेल आइकन और प्रेस करना ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। तो thanks for watching, bye bye.